हेलो, गुड मॉर्निंग, नमस्कार, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है wifistudy चैनल पे, which is a part of Unacademy. A very very good morning to all. Good morning. Alright, चलिए तो शुरुआत करते हैं भाई अपने आज के दिन की। एक तारीख आ ही गई है, कल से एग्जाम शुरू हो ही रहे हैं, तो भाई अपनी तैयारी को और भी ज्यादा बेहतर बनाने के लिए एक ही तरीका होता है, दैट इज योर रिवीजन। ठीक है, a very good morning. Okay, SSB, Sandeep, Amar, Shri Krishna, Varsha, Vishakha, Vishal, Vicky, very very good morning to all. Mausami, Rajan, Mohit, Anupam, Pradeep, good morning to all. Okay, आइए जरा शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। अगस्त की शुरुआत हो ही चुकी है, तो आज का जो अपना सेशन होगा सबसे पहले बेस्ड है एक एडिटोरियल सेक्शन के ऊपर, उसके बाद में हम लोग चलेंगे न्यूज को डिस्कस करेंगे। एंड अप होगा वन लाइनर न्यूज के साथ में, और यहाँ पे आपको मिलेगी एक स्पोर्ट्स की न्यूज। वैसे आप देखो तो स्टुअर्ट ब्रॉड जो है उन्होंने अपना रिटायरमेंट ले लिया है, इनके बारे में हम कल के क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है, क्योंकि एक दिन में बहुत सारी न्यूज हो चुकी होती है। इसके अलावा भाई किसी ने भी अगर पेड बैचेस ज्वाइन नहीं किए हैं तो समय रहते ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपका कोई भी क्लास स्किप ना हो। ओके, आज है एक तारीख और कल से है आपका पेपर का क्या शुभारंभ। तो आज साढ़े ग्यारह बजे यूट्यूब पे हम लोग इस वाले सेशन को कंडक्ट करेंगे। साढ़े ग्यारह बजे से रहेगा क्योंकि पूरे महीने भर का है ना, तो टाइम ज्यादा लगेगा, तो साढ़े ग्यारह बजे से ये क्लास यहीं यूट्यूब पे होगा, ठीक है। इसके अलावा आते हैं आज के थॉट ऑफ द डे पे, ठीक है। वेरी गुड मॉर्निंग। एक बार से क्लास के लिंक को शेयर जरूर से कर दिया करिए। मीना, शिखा, भूमि, हिमांशु, बंटी, शर्मिली, नेहा, गणेश, रोशन, Kush, Rajan, Shikha, very good morning. Antonia, good morning to all. Meena, good morning. Okay, आइए बात करते हैं आज के थॉट ऑफ द डे के बारे में। सब्र का मेरे अभी इंतकाम जारी है, वक्त वो भी आएगा जब खुदा खुद कहेगा चल अब तेरी बारी है। है कि नहीं? लेकिन खुदा भी तभी कहने आएगा जब लाइफ में खुद से कुछ कर रहे होगे। देखो कुछ लोग क्या होते हैं लाइफ में किसी ना किसी चीज के पीछे पागल होते हैं। कुछ ऐसे पागल होते हैं जो लड़कियों के पीछे पागल हैं, कुछ ऐसे पागल होते हैं जो पैसों के पीछे पागल हैं, लेकिन जो ऐसे लोग होते हैं जो सिर्फ और सिर्फ अपने ख्वाबों के पीछे, अपने सपनों के पीछे, अपने टारगेट के पीछे पागल होते हैं ना, लाइफ में सक्सेस हमेशा उनको ही मिलती है। ठीक है, हमेशा उनको ही सक्सेस मिलेगी, इसके अलावा किसी को ना मिलने वाली। सम्राट, फोर शिफ्ट में तुम्हारा पेपर था, ठीक है ठीक है। चलिए तो आइए जरा आगाज करेंगे, शुरुआत करेंगे और देखते हैं भाई कौन कौन सी न्यूज है जो आज हमको यहाँ पर पढ़नी है। ठीक है, चलो आ जाओ बेटा, आगाज किया जाए। कॉपी पेन रेडी सबका? सॉल गुड टू गो। सुप्रभात, राधे राधे। कुश, सौम्या, विकास, हरे कृष्णा, आशीष। भाई देखिए ये जो पेड बैच अभी मैंने आपको दिखाया था, मैंने आपको बताया तो था थर्टी फर्स्ट तक ही आपको इसके ऊपर ऑफर मिलेगा, अब तो प्राइस बढ़ चुका होगा। जब बताते हैं तब आप लोग ध्यान ही नहीं देते हो, अब बताओ इसमें मेरी क्या गलती है। हाँ, पल्लवी, सौम्या, शिवम, मिष्ठू, अन्न कुमारी, ममता, पल्लवी, संदीप, गुड मॉर्निंग। आइए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहली जो न्यूज़ है ये जुड़ी हुई है आपके लिए एक डेटा के साथ में। अब इसमें क्या डेटा बताया गया उस चीज़ को देखेंगे। आप सबको मालूम है कि इंडिया के अंदर विमेंस के अगेंस्ट जो रेप केसेस होते हैं, जो क्राइम केसेस होते हैं, लाइक नंबर ऑफ क्राइम्स होते हैं, ये सब के सब काफ़ी ज़्यादा हैं, ये हम सभी लोग जानते हैं, राइट। अब आप अभी मणिपुर का ही केस देख लीजिए, उसके बाद में भी आप देखोगे तो ये जो चीज़ें हैं ये रुक नहीं रही। अभी एमपी के अंदर भी एक ऐसा केस हुआ है ना। तो यहाँ पर ये कि डेटा रिलीज किया गया है, तो आइए जरा इस डेटा के बारे में जानते हैं कि इस डेटा में क्या चीज़ बताई गई है। सुनिएगा ध्यान से। जय श्री राम। गौरिया, एक सेकेंड, गौरिया सऊदी अरेबिया पीस, हाँ इसको देखेंगे, यूक्रेन के लिए बात करेंगे इसके लिए, ठीक है। सुनिएगा क्या आई है यहाँ पर न्यूज। यहाँ पर डेटा दिया गया है कि जो विमेन्स हैं, यानी कि जितनी ज्यादा विमेन्स जो हैं जो मिसिंग है, उसके लिए यहाँ पर डेटा दिया गया, जिसके अंदर इन्होंने जो अपना पूरा का पूरा एस्टिमेशन दिया है वो 2019 से लेके 2021 तक का दिया, जिसमें बताया गया कि सबसे ज्यादा जो विमेन मिसिंग है वो कहाँ से हैं, वो हैं एमपी से। कहाँ है? एमपी से। सुषमा, हिमांशु, जोगेश, रौनक, सुनिएगा आप यहाँ पे। अब ये पूरा का पूरा सिनेरियो को पहले समझना शुरू करते हैं कि कहानी शुरू कहाँ से हुई। देखिए हमारे यहाँ पे एक ऑर्गेनाइजेशन है और उस ऑर्गेनाइजेशन की जिम्मेदारी होती है कि वो क्या करता है, क्राइम जितने भी होते हैं उनके डेटा को कलेक्ट करने का काम करता है। उसका नाम क्या हो जाएगा, उसका नाम है नेशनल लेवल पर ये काम करता है, तो ये क्या हो जाएगा, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो। क्या है? नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो इस कमीशन का नाम है। ये काम करती है किसके अंदर, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर ये काम करती है। अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक डेटा प्रोवाइड किया। आप सबको मालूम है कि अभी मानसून सेशन चल रहा है पार्लियामेंट के अंदर। क्या चल रहा है? मानसून सेशन चल रहा है पार्लियामेंट के अंदर। तो यहाँ पे सवाल जवाब होते ही होते हैं। तो यहाँ पर एक सवाल पूछा गया और उस सवाल का जब जवाब दिया गया तो यहाँ पर ये डेटा सामने आया। सवाल किया किससे गया, तो मिनिस्टर ऑफ स्टेट जो हैं होम अफेयर्स के अजय कुमार जी, यानी कि मिनिस्टर ऑफ स्टेट जो हैं कहाँ के, होम अफेयर मिनिस्ट्री के अजय कुमार जी, इन्होंने कुछ बातें जो हैं वो बताई। क्या बातें बताई देखिएगा। यहाँ पर ये जो डेटा आया है, ये डेटा यहाँ पर बता रहा है कि इंडिया के अंदर, ध्यान से सुनिएगा क्योंकि फिर आपके मेंस में सवाल बनते हैं, फिर दिक्कतें आती हैं, ठीक है। ssc एवरीथिंग, चलो चलो अब नाउ फोकस, फोकस अब यहाँ होना चाहिए, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या हुआ कि इंडिया के अंदर दो कैटेगरी पहले बनाई गई। पहली वो कैटेगरी है जिसको बोला गया गर्ल्स। गर्ल्स का मतलब हो गया जिनकी एज क्या है, 18 साल से कम की है। दूसरा बोला गया विमेन्स। विमेन्स का मतलब क्या हो गया, वो लोग जिनकी विमेन जो, मतलब जिनकी जो एज है वो 18 साल से ऊपर की है, ठीक है। दो कैटेगरीज बनाई गई। इन दो कैटेगरीज में बताया गया कि हमारे देश के अंदर करीबन इतनी पॉपुलेशन है, यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है, करीबन इतनी पॉपुलेशन है गर्ल्स की और विमेन्स की जो हमारे यहाँ पे मिसिंग है। क्या है हमारे यहाँ पे? मिसिंग है। मिसिंग का मतलब समझ रहे हैं कि उनका कोई अता ही पता नहीं है कि वो कहाँ चले गए, कोई भी डेटा उनके बारे में नहीं है। यानी कि जो विमेन्स है और जो गर्ल्स हैं ये हमारे कंट्री के अंदर क्या है, मिसिंग है। अब मिसिंग है तो ऑब्वियस सी बात है कि कोई एक ना एक ऐसा स्टेट जरूर होगा जहां पे सबसे ज्यादा ये लोग मिसिंग होंगे, है ना। तो अब ये जो 13.13 दिया गया है डेटा, इसमें बताया गया कि अगर हम बात करें कि वो कौन सा स्टेट है जहां पे सबसे ज्यादा मिसिंग है, ध्यान से सुनिएगा, वो है एमपी, जहां पे विमेन और गर्ल्स सबसे ज्यादा आपको मिसिंग देखने को मिलेंगे। कितने हैं? 2 लाख। कितने हैं? 2 लाख हैं। ये फिगर इंपॉर्टेंट है। दूसरे नंबर पे कौन है? दूसरे नंबर पे है वेस्ट बंगाल, जहां पे विमेन एंड गर्ल्स सबसे ज्यादा आपको मिसिंग देखने को मिलेंगे। लेकिन अगर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया कि सबसे ज्यादा विमेन कहां से मिसिंग है, तो आप आंसर करेंगे महाराष्ट्र। दो अलग-अलग लाइंस हैं, सिर्फ विमेन्स पूछा जाएगा महाराष्ट्र, अगर विमेन एंड गर्ल पूछा जाएगा तो आंसर क्या हो जाएगा? एमपी हो जाएगा। ठीक है, इन्होंने यहाँ पर बताया कि अगर हम ओवरऑल की बात करते हैं तो करीबन इतने लाख के आसपास गर्ल्स हैं जिनका कोई अता पता नहीं है और इतने लाख के ऊपर विमेन्स हैं जिनका कोई ओवरऑल अता पता है नहीं। तो भैया गए कहाँ जब अता पता नहीं है? तो अता पता नहीं का मतलब यहाँ पर ये है कि भाई इनके बारे में कोई भी डेटा नहीं है, ऐसा बताया जा रहा है, या फिर इनको ह्यूमन ट्रैफिकिंग, ह्यूमन ट्रैफिकिंग आप समझते होंगे कि इंसान को कहीं से खरीदा जाता है, दूसरी जगह पे ले जाया जाता है, वहां जाके बेच दिया जाता है, या फिर उनसे फ्री ऑफ कॉस्ट में काम कराया जाता है और उनका शोषण किया जाता है। तो ये सब चीजें जो हैं, ये सब चीजें इंडिया के अंदर देखने को मिल रही हैं। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि इतना डेटा तो बता दिया, लेकिन ये तो आपने बताया नहीं कि सरकार कर क्या रही है, है ना। तो सुनिएगा सरकार क्या कर रही है। तो गवर्नमेंट की तरफ से जो स्टेटमेंट आया उसमें बताया गया कि हमने करीबन, ये जो डेटा था, हमने करीबन इतने लोगों को ऑलरेडी रेस्क्यू कर लिया है। ऐसा मैंने नहीं, ऐसा इन्होंने बताया। हाँ, टू do, good morning. एक साल हो गया तुम्हारे जॉब को, ग्रेट। तो यहाँ पर क्या हुआ, इन्होंने बताया कि 49,000 लोगों को हमने अब तक रेस्क्यू किया हुआ है और ये जो डेटा है ये 2019 से लेके 2021 तक का डेटा है। ठीक, आप खुद ही बता भी रहे हैं कि हमने रेस्क्यू किया। अब आपने भैया कैसे रेस्क्यू किया? तो रेस्क्यू करने के लिए क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट एक्ट है। क्या है? क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट एक्ट। ये एक्ट कब आता है? 2013 में इस एक्ट को लाया जाता है, जिसके अंदर बाद में कुछ चेंजेस भी किए गए। चेंजेस की अगर हम बात करें तो 2018 में इसके अंदर बदलाव किए गए, जिसमें बोला गया कि अगर कोई भी ऐसी बच्ची है जिसकी एज 12 साल से कम है, कोई भी अगर ऐसी बच्ची है जिसकी एज 12 साल से कम है और उसके साथ अगर रेप होता है तो उसके लिए डेथ पेनल्टी है, मृत्यु दंड।
उसके लिए क्या है, डेथ पेनल्टी है, ये यहाँ पे बोला गया है, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने आज से यहाँ पे सिर्फ अपना लॉ बताया है कि हमने लॉ कौन सा बनाया हुआ है, हमने कितने लोगों को रेस्क्यू किया हुआ है और सबसे ज्यादा जो पॉपुलेशन है वो कहाँ से गायब है। तो अगर हम सिर्फ विमेन्स की बात करेंगे तो महाराष्ट्र होगा, और अगर हम विमेन और गर्ल की बात करेंगे तो क्या होगा, एमपी। अब ये तो मैंने स्टेट की बात बताई, व्हाट अबाउट यूटी? यूटी भी जान लेते हैं। यूटी की बात करोगे तो सबसे ज्यादा मिसिंग कहाँ है, दिल्ली, और दूसरे नंबर पे कौन है, दूसरे नंबर पे है जम्मू एंड कश्मीर। पहला है दिल्ली, दूसरा क्या है, जम्मू एंड कश्मीर, जहां से आपको सबसे ज्यादा मिसिंग पॉपुलेशन देखने को मिलेगी। ये डेटा किसका है, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो का ये डेटा है, जहां पे जिनकी एज 18 साल से कम है उनका डेटा है, और जो 18 साल से ऊपर है उनके डेटा को रिलीज किया गया है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा कि कहाँ पे कितने मिसिंग लोग आपको देखने को मिल रहे हैं। इंपॉर्टेंट डेटा है, हमारे मेंस के अंदर भी सवाल बनेंगे और प्रीलिम्स में भी सवाल बनेंगे। अब आप ये मत सोचा करो कि यार वो वन लाइनर पढ़ने से काम चल जाएगा कि यूएन की स्थापना कब हुई थी, कौन से साल में हुई थी, कौन सी तारीख में हुई थी। दुनिया बहुत आगे जा चुकी है, ठीक है, you have to grow up, fine. तो ये यहाँ पर क्या है आपको देखने को मिला। अच्छा, अब विमेन्स के अगेंस्ट अगर हम सबसे ज्यादा क्राइम की बात करें तो वो तो भाई साहब अलग ही है। अगर हम क्राइम की बात करें तो वो तो यूपी है, लेकिन अभी इस लिस्ट के अंदर यूपी कहीं नहीं है, देख रहे हो, यूपी के बारे में कुछ नहीं आया है। चलिए, तो ये तो था अपना एडिटोरियल का पार्ट। अब आते हैं सवालों की तरफ। ये पेपर आपका उड़ीसा का है जो कंडक्ट हुआ था, बट अभी कैंसिल हो गया है, कुछ लोग बता रहे थे। तो चलिए देख लेते हैं क्वेश्चंस क्या क्या है। हम्म, सवाल कहा जा रहा है कि highest and the second highest Twitter के ऊपर जो फॉलोअर्स हैं वो आपको कौन देखने को मिलेंगे। यार ये सब तुम बताओ, तुम्हें अच्छे से पता होगा। आशीष मीना कह रहे हैं मैम सबसे ज्यादा राजस्थान में से गायब हुए। हाँ जी बताइए, इसका आंसर करके बताओ क्या बनेगा इसका आंसर। एलन मस्क बता रहे हो और बराक ओबामा बता रहे हो। एलन मस्क और बराक ओबामा हैं, सोच लो एक बारी से। हाँ सी होगा इसका आंसर, नरेंद्र मोदी एंड ऋषि सुनक। लग तो कुछ हमें भी ऐसे ही रहा है। सोचो सोचो इसका आंसर क्या बनेगा, तब तक हम आगे चलते हैं। सवाल में कहा जा रहा है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के चेयरपर्सन कौन है। तो ये जो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल है इसको 18 अक्टूबर 2010 को बनाया जाता है और इसके हेड कौन हो जाएंगे, आदर्श कुमार गोयल इसके प्रेजेंट टाइम में हेड हो जाएंगे। और यहाँ पे आप देखेंगे तो इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी बनेगा। अगला सवाल कहा जा रहा है, देखो कितना लेट, इससे कहते हैं current affairs. ssc पूछता है इतिहास, current affairs तो ये होता है। फर्स्ट कंट्री जहां पे आईआईटी मद्रास को अभी हाल ही में सेटअप किया गया है, तो ये कहाँ आएगा, तंजानिया के अंदर जंजीबार में इसको स्टैब्लिश किया गया है। इसके अलावा अगर हम आईआईटी दिल्ली की बात करें तो ये कहाँ आएगा, ये आएगा अबू धाबी के अंदर, यूएई में इसको स्टैब्लिश किया जाएगा।
अगला सवाल क्या है? अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया अभी प्रेजेंट टाइम पे कौन है? अगर हम यहाँ पे अटॉर्नी जनरल की बात करेंगे तो इसका आंसर क्या होगा? आर वेंकट मनी हो जाएंगे। लेकिन अभी साथ ही साथ में सॉलिसिटर जनरल वो कौन थे? तुषार मेहता। वो कौन है? तुषार मेहता। इनका अपॉइंटमेंट एक बार फिर से किया गया है। अगला सवाल, French Open women single crown किसने जीता 2023 में? 2023 में किसने जीता है ये मुझे बताना पड़ेगा। <clears throat> 2023 में किसने इसको जीता है फ्रेंच ओपन? अरे यार एक ही तो है, कौन? ईगा स्वेटेक। कौन है? ईगा स्वेटेक। अभी इनके ऊपर न्यूज भी आगे पढ़ेंगे। ये देखो, एक तो वैसी पढ़ाई का प्रेशर, ऊपर से बच्चों के ऊपर और पढ़ाई का प्रेशर। कितनी शांति से, लड़की है ना तभी तो इतनी शांति से पढ़ रही है, देख रहे हैं आप। आइए बात करें भाई क्या चल रहा है। कल के क्लास में मैंने आपको वन लाइनर में एक न्यूज पढ़ाई थी, अखिल भारतीय शिक्षा संगम कहाँ पर इसका आयोजन किया गया। तो इसका आयोजन कहाँ होगा? दिल्ली के अंदर इसका आयोजन किया गया। आइए इसके बारे में जानते हैं कि क्या चीज लॉन्च की गई है। सुनिएगा, मैंने आपको बताया था कि 29 और 30 को एक समिट या कह सकते हैं आप एक तरीके की जो एग्जीबिशन है इसका आयोजन किया गया। ये आयोजन कहाँ हो रहा है? ये आयोजन हुआ है दिल्ली के अंदर। कहाँ? दिल्ली के अंदर। दिल्ली में कहाँ हुआ है? भारत मंडपम। कहाँ पे? भारत मंडपम में इसका आयोजन किया गया। चलो ठीक है। अब ये जो आयोजन है, इस आयोजन का नाम क्या है? आ, ये अखिल भारतीय शिक्षा संगम। क्या है? अखिल भारतीय शिक्षा संगम इसका नाम है। अब ऑब्वियस ही बात है, अखिल भारतीय शिक्षा यानी कि हम किसके बारे में बात करेंगे? हम एजुकेशन के बारे में बात करेंगे। तो इसको इनोग्रेट किया गया किसके द्वारा? मोदी जी के द्वारा। किसकी प्रेजेंस में? तो कौन हो जाएंगे? मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन। कौन है ये? धर्मेंद्र प्रधान जी की प्रेजेंस में इसको इनोग्रेट किया गया। ठीक है। अब पॉइंट यहाँ पर ये आया कि भाई इसमें लॉन्च क्या हुआ, कल तो मैंने आपको पढ़ा दिया था। अब इसमें हुआ क्या कि ये जो तारीख है यानी कि जिस दिन से इसकी शुरुआत हुई है, ये है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का तीसरा साल। ये क्या है? नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का है तीसरा साल। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी कब आती है? 2020 में आती है। कस्तूरी रंगन कमेटी के अंदर इसको लाया जाता है। सबसे पहली बार कब आएगी? 1968 में आएगी और उसके बाद में 86 में आएगी और तीसरी बार इस समय पर आती है। ठीक है, तो यहाँ पर इसका हैप्पी वाला बर्थडे मना रहे थे। ठीक, अब हैप्पी वाला बर्थडे हुआ तो कुछ तो लॉन्च किया जाएगा ना, तो लॉन्च किया गया है उल्लास मोबाइल ऐप। क्या लॉन्च किया गया है? उल्लास मोबाइल ऐप। कितना दिल पे ले लेते हैं। नहीं यार, सभी लोग पढ़ाई करते हो, ऐसी बात थोड़ी ना है। चलिए, अब ये उल्लास मोबाइल ऐप है क्या? देखो पहली चीज क्या है भाई, मोबाइल ऐप।
यूनेस्को कह रहा है कि बच्चों को मोबाइल से दूर रखिए और हमारे यहाँ पे क्या हुआ है, एक नया ऐप जो है उसको लॉन्च किया गया। आप दोनों पॉइंट को रिलेट करोगे तो ही याद होगा। अब इसमें क्या बोला गया, इसमें बोला गया है जो भी ऐसे लोग हैं जिनकी एज या तो पंद्रह साल है या फिर आप देखेंगे कि इस एज ग्रुप के अंदर अगर कोई है, यानी कि इससे ऊपर अगर किसी की एज है और उसकी स्कूलिंग नहीं हो पाई है, ध्यान से सुनिएगा, उसकी स्कूलिंग नहीं हो पाई है, तो उस केस में क्या होगा, ये जो मोबाइल ऐप है ये उनकी शिक्षा को पूरा करने का काम करेगा। यानी कि एजुकेशन को बेहतर बनाने के लिए और उसको स्किल प्रोवाइड करने के लिए इस ऐप को लॉन्च किया गया है। किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? मोदी जी के द्वारा इसको लॉन्च किया गया। अगर हम एक लाइन में देखें तो ये क्या करेगा, ये ऐप, ये ऐप रिवॉल्यूशन लेकर आएगा एजुकेशन के अंदर। क्या लेके आएगा? रिवॉल्यूशन लेकर आएगा एजुकेशन के अंदर। कैसे रिवॉल्यूशन लेके आएगा? अब मान लो कई बार क्या होता है कि बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो क्लास टेंथ तक पढ़ते हैं, फिर इलेवेंथ ट्वेल्थ नहीं पढ़ पाते। क्यों? क्योंकि उनके पास में पैसे नहीं होते। अब उनकी शिक्षा को पूरा करने के लिए यहाँ पर इन्होंने इस ऐप को लॉन्च किया है ताकि उनको प्रॉपर शिक्षा जो है वो यहाँ पर दी जा सके। ठीक है, अब मैंने यहाँ पर एक शब्द यूज किया था भारत मंडपम, जरा इसका मोटो बता दो। भारत मंडपम का मोटो बता दीजिए। कल तुम्हारा पेपर था, अरे वाह, कश्मीर मिनी स्विट्जरलैंड, ओ भाई इतना खतरनाक नाम। हाँ जी, इसका मोटो बताइए, इसका मोटो यहाँ पर क्या रखा गया था? तो ये तो इन्होंने यहाँ पे लॉन्च कर दिया, लेकिन इसी के साथ में इन्होंने एक और चीज कुछ समय पहले लॉन्च की थी, वो था दीक्षा पोर्टल। इसके साथ में कंफ्यूज मत होइएगा क्योंकि जो दीक्षा पोर्टल है वो स्टूडेंट्स के नहीं, वो टीचर्स के लिए है। वो किसके लिए है? टीचर्स के लिए लॉन्च किया गया था। हाँ भाई, युग युगे भारत, ओ भाई युग युगे भारत याद था तुम्हें, युग युगे भारत इसका मोटो था। ठीक है, तो दीक्षा पोर्टल टीचर्स के लिए है। ये किसके लिए है? ये पंद्रह साल से ज्यादा जिनकी एज है, जिनकी स्कूलिंग छूट गई थी, उनके लिए इसको लॉन्च किया गया। अब बात करते हैं भाई सर्व शिक्षा अभियान के बारे में। सर्व शिक्षा अभियान, आज का बॉम्ब सवाल नंबर वन। ये सर्व शिक्षा अभियान, इसमें क्या होगा, हर एक व्यक्ति को, हर एक बच्चे को क्या होगी, शिक्षा दी जाएगी, जिसके अंदर एज ग्रुप कितना है, इतना रखा गया है। इसको लॉन्च कब किया गया था? तो दो हज़ार दस में इसको लॉन्च किया गया था। अब आप मुझे बताइए कि इस योजना को किसके साथ में मर्ज किया गया, बताइए। अगर हम एजुकेशन की बात करते हैं तो इक्कीस ए, उसके बाद में आर्टिकल नंबर 45 और उसके बाद में ड्यूटी नंबर 11, इन तीनों जगह पे आप देखेंगे तो एजुकेशन के बारे में बात की गई है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। कहाँ पर? हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। ये हो गया फंडामेंटल राइट, ये हो गया डीपीएसपी और ये हो गया फंडामेंटल ड्यूटी। हाँ जी, कहाँ रह गए?
समग्र शिक्षा अभियान, सर्व शिक्षा अभियान को मर्ज कर दिया गया है। ओए होए, चलो सुनो, इसका जो मेन कॉन्सेप्ट है वो है एजुकेशन फॉर ऑल। क्या है? एजुकेशन फॉर ऑल। और इसको आगे जाके मर्ज किया गया था किसके साथ में? नेशनल एजुकेशन मिशन के साथ में। नेशनल एजुकेशन मिशन के साथ में इसको मर्ज किया गया। कब? 2018 में। कब मर्ज हुआ है? 2018 में इसको मर्ज किया गया था। ठीक है, अब देखो यहाँ पे ये जो बच्ची पढ़ाई कर रही है इसको देख के आपके दिमाग में आना चाहिए कि स्कूल्स के अंदर हेल्थ कार्ड कहाँ पर? यूपी के अंदर। ठीक है, उसके बाद में स्कूल चले हम, कहाँ चले भैया? स्कूल चले हम, ये भी कहाँ आया? यूपी के अंदर आया है ना। उसके बाद में आपको अगर याद आ रहा होगा चाइल्ड बजट, क्या आया था? चाइल्ड बजट। ये चाइल्ड बजट कहाँ आया था? एमपी के अंदर इसको लॉन्च किया गया था। ठीक है, फिर दीक्षा पोर्टल तो मैंने आपको बता ही दिया है, वो भी याद रखिएगा। चलो आ जाओ बेटा सवालों की तरफ। बताइए सवाल कहा जा रहा है president of Republic of China, president of Republic of China कौन है? तो ये हो जाएंगे कौन? जिनपिंग हो जाएंगे, क्योंकि क्वेश्चन में प्रेसिडेंट है, पीएम नहीं है। अगला, which team are clashing in the final of the Duleep trophy. ये जो दिलीप ट्रॉफी हुई थी जो कि आपकी डोमेस्टिक क्रिकेट का पार्ट है, कहा जा रहा है कि कौन कौन सी दो टीमें थी जिनके बीच में फाइनल मैच खेला गया था। तो यहाँ पर जो फाइनल मैच होगा वो साउथ जोन और वेस्ट जोन के बीच में खेला गया। यहाँ पे जीता कौन था? तो साउथ जोन जो था वो यहाँ पर जीता था। अगला सवाल, a group of the private, यहाँ पे छोड़ो ना सब, सीधे आओ ना, वैगनर, कुछ याद आ रहा है? मैंने इसको एडिटोरियल के सेक्शन पे पढ़ाया था। वैगनर, वैगनर जो है ये अभी आपने देखा था रशिया को बोला था कि भाई तुमने हमारे सोल्जर्स के साथ में गलत किया, हम तुम्हारे ऊपर अटैक कर देंगे, याद आ रहा है? आपसे कहा जा रहा है कि उसके लीडर का नाम क्या है। ये होता है current affairs, है कि नहीं? तुम ही बताओ। चलो बताइए इसका आंसर क्या बनेगा? हम्म, हाँ हो रही है बारिश। इसका आंसर हो जाएगा येवगेनी, यानी कि option number B is the correct answer. Victory city, victory city ये किताब आई थी, इसके ऑथर का नाम क्या है? तो ये हो जाएंगे सलमान रुश्दी। कौन है? सलमान रुश्दी। अगला सवाल, अभी हाल ही में एससीओ के अंदर नया मेंबर कौन बना है? तो एससीओ की बात करोगे तो 2001 हो गया, उसके बाद में उज्बेकिस्तान जुड़ा, फिर इंडिया जुड़ा, फिर पाकिस्तान जुड़ा, और उसके बाद में अब जाके 2023 में जब इंडिया में इसकी बैठक हुई तो कौन जुड़ा? ईरान जुड़ा। कौन जुड़ेगा? ईरान इसका मेंबर बना है। ठीक है, चलिए आओ भैया, एक तो जी ट्वेंटी की सौ मीटिंग बड़ा ही परेशान किए हैं। चलिए, civil twenty India 2023 hashtag you are the light, you are the light, exactly you are the light. घर के चिराग आप ही हैं, इसीलिए कहते हैं अच्छे से पढ़ाई करो कि चिराग हमेशा जलता रहे। चलिए सवाल, कहा जा रहा है जी ट्वेंटी की एंगेजमेंट ग्रुप की सिविल ट्वेंटी की जो समिट है इसका आयोजन अभी हाल ही में कहाँ पर किया गया है? हम्म, क्या हुआ है? कौन से मिनिस्ट्री? अरे मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंदर ही तो आएगा।
ये यहाँ पे लिखा तो है, धर्मेंद्र प्रधान जी का नाम आया तो ये देखो लिखा तो है। ओके चलिए, हाँ जी, तो सवाल में पूछा जा रहा है तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? This is Jaipur. क्या होगा? जयपुर इसका करेक्ट आंसर बनेगा। आइए जानते हैं इसके बारे में। यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है आपको, क्यों? क्योंकि समिट का नाम क्या है? सिविल ट्वेंटी। किसके अंडर में आई है? जी ट्वेंटी के अंदर में इसको लॉन्च किया है। इस बार इंडिया जो है वो जी ट्वेंटी की समिट को होस्ट कर रहा है, जिसके अंदर करीबन सौ बैठकों का आयोजन किया जाएगा। कितना होगा? सौ बैठकों का आयोजन किया जाएगा। ठीक है, अब पॉइंट यहाँ पर ये है कि इस बैठक का शुभारंभ किया किसने है। आप सोचेंगे कि भाई इनसे कोई मतलब ही नहीं है क्योंकि ये तो डिफेंस मिनिस्टर है, है ना, लेकिन इसका शुभारंभ जो है वो किसने किया है? राजनाथ सिंह जी के द्वारा इसका शुभारंभ किया गया। कहाँ पर हुआ है इसका इनोग्रेशन? तो जयपुर के अंदर इसका इनोग्रेशन किया गया। किस चीज को फोकस करेगा? तो इसका जो मेन एम है वो हेल्थ को फोकस करेगा, एजुकेशन को फोकस करेगा, और किसको फोकस करेगा? और इक्वालिटी को फोकस करेगा। किसको? इक्वालिटी को फोकस करेगा, समानता को फोकस करेगा। इन तीनों चीजों के बेसिस पे सिविल ट्वेंटी को लॉन्च किया गया। सिविल से मतलब क्या है? आम जनता, आम आदमी पार्टी नहीं, आम जनता। ठीक है, तो आम जनता के लिए यहाँ पर अभी हाल ही में इस समिट का आयोजन जयपुर के अंदर किया गया है। अब सुनिएगा कब से कब तक, तो उनतीस तारीख से इकतीस जुलाई के बीच में इसका आयोजन किया गया। आओ चलो चलें कहाँ? जयपुर। सुनिएगा, जयपुर की जब हम बात करेंगे तो आप सबको मालूम होना चाहिए कि जयपुर जो है अब बेचारा दो पार्ट में डिवाइड हो गया। क्यों? क्योंकि अब राजस्थान के अंदर जो नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट है वो कितने हो गए? पचास हो गए। कितने हो गए? पचास हो गए। ठीक है, आप सुनिएगा यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात। अगर मैं आपसे बोलूं कि फाइनेंशियल मीट जी ट्वेंटी की कहाँ पर कंडक्ट की गई या फाइनेंशियल इंक्लूजन की मीट जो है वो कहाँ पर हुई, तो ये वेस्ट बंगाल के अंदर कंडक्ट की गई थी। उसके बाद में अभी हाल ही में जो कल्चरल मीट है इसका पहला आयोजन कहाँ हुआ? खजुराहो में हुआ, दूसरा भुवनेश्वर के अंदर हुआ और तीसरा हम्पी के अंदर ऑर्गेनाइज किया गया। उसके बाद में कौन सी हुई थी? उसके बाद में आई थी आपकी कौन सी वाली? हम्म, शेरपा समिट। कौन सी वाली आई थी? शेरपा समिट। शेरपा समिट आई थी कहाँ पर? उदयपुर के अंदर। कहाँ आई थी? उदयपुर के अंदर। उसके बाद में और कौन सी आई थी बताओ? अच्छा, ये इसलिए की गई ताकि स्टूडेंट कंफ्यूज रहे। चलो आगे बताओ, और कौन सी समिट आएगी यहाँ पे? अगली आएगी वर्किंग ग्रुप की समिट। अगली कौन सी है? वर्किंग ग्रुप की समिट। ये कहाँ होगी? पुणे के अंदर होगी। अगला आएगा आर्किटेक्चर समिट। अगला है आर्किटेक्चर समिट। ये कहाँ हुई थी? इसका आयोजन चंडीगढ़ के अंदर किया गया था। फिर कौन सी आएगी? अगली आएगी एम्प्लॉयमेंट समिट। कौन सी? एम्प्लॉयमेंट समिट। ये कहाँ पर आई थी? ये आई थी जोधपुर के अंदर। कहाँ पर? जोधपुर के अंदर इसका आयोजन किया गया था। फिर इसके बाद में कौन सी आएगी? सस्टेनेबल फाइनेंस। कौन सा?
सस्टेनेबल फाइनेंस, ये कहाँ आएगी? ये ऑर्गेनाइज की गई थी गुवाहाटी के अंदर। एक आधी और बची है कोई और बताओ। और हाँ, एनवायरमेंट वाली तो रह गई। एनवायरमेंट की सबसे पहले कहाँ हुई थी? बेंगलुरु के अंदर हुई थी। और उसके बाद में टी ट्वेंटी कहाँ हुई? एमपी के अंदर हुई। और टी ट्वेंटी की यानी कि थिंक ट्वेंटी की जो दूसरी बैठक है वो आज से शुरू होने जा रही है मैसूर के अंदर। कहाँ पर? मैसूर के अंदर आज से शुरू होगी। तो इतनी समिट हो चुकी है जिसमें से आती एक या दो ही है, लेकिन याद तो करनी पड़ेंगी, ठीक है। तो इनको थोड़ा याद रखिएगा। आइए चलते हैं सवालों की तरफ। बताइए पहला सवाल, और ये तो आपको पता ही है कि जी ट्वेंटी इस बार इंडिया में है और अगली बार कहाँ पर होगा? अगली बार ब्राजील में होगा। और अगर आपसे कहा जाए कि जी ट्वेंटी का इस बार इंडिया के अंदर शेरपा कौन है, तो शेरपा कौन हो जाएंगे? अमिताभ कांत जी। कौन है? अमिताभ कांत जी। चलिए बताइए, श्रीलंका के राष्ट्रपति, ये तो हम लोगों ने कल ही पढ़ा था। हम्म, बताएं, रनिल विक्रमसिंघे पक्का? चलिए ठीक है। रनिल विक्रमसिंघे जो कि एट नंबर के प्रेसिडेंट के रूप में अपॉइंट किए गए, अभी हाल ही में इंडिया के अंदर इनकी विजिट हुई थी, जहां पे मैंने आपको बताया था कि थर्टींथ इनका जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट है इसको लागू करने के लिए इंडिया ने बोला है। अगला, present comptroller and auditor general of India यानी कि कैग के रूप में इंडिया के अंदर प्रेजेंट टाइम में कौन है? कैग के लिए आर्टिकल नंबर 148 है, इनके फंक्शन के लिए 149 है। और ये क्या होते हैं? ये फिलोसोफर होते हैं। किसके लिए? प्रेसिडेंट के लिए। यह आपको कहाँ पे मिलेगा? तो यही इसी के अंदर इसका आंसर होगा जीसी मुर्मू। कौन है? जीसी मुर्मू। अगला सवाल, विंबलडन मेंस सिंगल चैंपियनशिप किसके द्वारा जीता गया? विंबलडन है, ध्यान से आंसर करिएगा। अभी हुआ था ये तो, है ना, जुलाई में तो कंडक्ट हुआ है। इसमें मैंने आपको बताया था फीमेल में नया नाम आया था, क्या नाम आया था? मार्केटा। फीमेल में नया नाम आया था मार्केटा। मेंस में आपको बताना है कौन जीता था? कार्लोस जीते थे। कौन? कार्लोस। अगला है French Open women single crown 2023, ये तो मैंने आपको बता ही दिया, इगा स्विटेक ने जीता था। ठीक है, चलिए आइए एक और कैंपेन जो कि चलेगा अगले तीन महीनों के लिए। सवाल, डॉक्टर आपके गांव में, क्या नाम है? डॉक्टर आपके गांव में। जुलाई का current affairs करवा दीजिए, शर्म नहीं आती तुमको? क्लास में देर से आते हो फिर आके ये सवाल बोल रहे हो। अभी तो सुबह सुबह बताया साढ़े ग्यारह बजे पढ़ाएंगे आज। गजब हो यार, क्लास में समय पर आया करो। इसका आंसर क्या होगा? जम्मू एंड कश्मीर इसका करेक्ट आंसर बनेगा। अब देखो एक ऑप्शन लिखा हुआ है लद्दाख। लद्दाख में मैंने आपको बताया था कि विमेन्स के लिए अभी हाल ही में जो पुलिस स्टेशन है इसको लॉन्च किया गया है। ये इनका पहला है, कहाँ पर? कारगिल के अंदर आपको मिलेगा। उसके बाद में हमने विजय दिवस देखा था, तो ये कब आया था? 26 ऑफ जुलाई को इसको लॉन्च किया गया। यूपी के बारे में भी आगे पढ़ेंगे, एमपी के बारे में भी अभी आगे न्यूज है। चलिए जम्मू एंड कश्मीर, डॉक्टर आपके गांव में कहाँ से इसको लॉन्च किया गया है? डोडा से इसको लॉन्च किया गया है। यही जम्मू एंड कश्मीर का डिस्ट्रिक्ट है जहां से इसको लॉन्च किया गया। नाम से ही समझ में आ गया होगा, इसमें समझाना क्या है।
है ना? <laughs> बिल्कुल दोस्त एप्लीकेशन। सुनिएगा, अब अभी कुछ दिन पहले की बात है, मोबाइल दोस्त एप्लीकेशन जो है यानी कि जो ऐप है इसको लॉन्च किया गया था जम्मू कश्मीर में। उसके बाद में एक ऑपरेशन लॉन्च किया गया था जिसका नाम क्या था, त्रिनेत्र। तो ये सब चीजें जो हैं जम्मू एंड कश्मीर के अंदर कंटिन्यूअसली लॉन्च होती जा रही हैं। क्यों? क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर जो है इसको बनाया गया है यूनियन टेरिटरी 2019 में। अब तब से लेके अब तक काफी सारी चीजें जो हैं वो यहाँ पे ऑर्गेनाइज की गई। इवन जी ट्वेंटी की जो टूरिज्म की समिट है उसका आयोजन भी कहाँ किया गया, श्रीनगर के अंदर किया गया। अब बोला गया यार सारी चीजें एक तरफ, लेकिन स्वास्थ्य जो है यानी कि हेल्थ जो है वो एक तरफ। अगर हम हेल्थ की बात करें तो अब यहाँ पे तीन महीने का जो कैंपेन है वो चलाया जाएगा। इस कैंपेन में क्या होगा कि जो डॉक्टर्स हैं वो लोगों के घर घर जाके उनका ट्रीटमेंट करेंगे, यानी कि चेक करेंगे कि भाई सारी चीजें नॉर्मल हैं कि नहीं है, और इसके लिए हर गांव के अंदर कैंप जो है उसको भी लगाया जाएगा। क्या किया जाएगा, कैंप लगाया जाएगा। हम्म ट्रैवलिंग का खर्चा कौन करेगा? ऑब्वियस सी बात है, ये इतना पैसा जो जा रहा है ये सबका सब इंडिया ही कर रहा है। चलिए, तो यहाँ पर कैंप जो है उसको हर गांव के अंदर लगाया जाएगा और ये कहाँ पर हो रहा है, जम्मू एंड कश्मीर के अंदर इसका आयोजन किया गया। ठीक है, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अब सुनो, आपको ध्यान होगा मैंने आपको पढ़ाया था प्रोजेक्ट रेल। भैया ध्यान से, ये रेलवे वाला रेल नहीं है, ये किसके लिए है, क्वालिटी एजुकेशन के लिए। किसके लिए है, क्वालिटी एजुकेशन के लिए। ये कहाँ आया था, झारखंड के अंदर इसको लॉन्च किया गया था। उसके बाद में आया था बलिदान स्तंभ। क्या आया था, बलिदान स्तंभ। किसने इसको लॉन्च किया था, तो अमित शाह जी ने इसको लॉन्च किया था। कहाँ, जम्मू एंड कश्मीर के अंदर। नेक्स्ट क्या आ जाएगा, सीखो कमाओ योजना। क्या है, सीखो कमाओ योजना। ये योजना कहाँ आई थी, इसको भी एमपी के अंदर लाया गया था। फिर आई थी आपकी पंचामृत योजना। क्या आई थी, पंचामृत योजना। ये कहाँ आई थी, इसको लॉन्च किया गया था यूपी के अंदर। ये किसके लिए था, गन्ने के प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए, शुगर केन के लिए इसको लॉन्च किया गया था। फिर क्या था, मचाइल माता यात्रा। मचाइल माता यात्रा ये भी यहीं पे जम्मू कश्मीर के अंदर शुरू होती है। ये सेकेंड इंपॉर्टेंट यात्रा है, क्योंकि पहली इंपॉर्टेंट कौन सी हो जाएगी, अमरनाथ यात्रा। कौन सी है, अमरनाथ यात्रा आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, चलिए ये तो बातें हो गई इसके बारे में, सारा का सारा पॉइंट जो है मैंने बता दिया। लेकिन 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 इसी न्यूज के साथ में एक और मजेदार न्यूज है। जम्मू वालों आज आए हो क्लास में, हैं? सुनो, इंडिया। कौन सी कंपनी है भाई? अमेज़न कंपनी। हम सभी लोग जानते हैं सबसे बड़ा ई कॉमर्स कंपनी है, जिसका नाम क्या है? जिसका नाम है अमेज़न। अब ये जो अमेज़न कंपनी है ये बनती कब है? तो 1994 में बनती है और इसके फाउंडर जो है वो कौन है? वो है जेफ बेजोस। प्रेजेंट टाइम पे इसके हेड कौन हो जाएंगे? एंडी जेसी। प्रेजेंट टाइम पे इसके हेड कौन है? एंडी जेसी इसके हेड है। आप सुनिए हुआ क्या है। ये है खूबसूरत सी डल लेक। कौन सी लेक है? डल लेक, जहां पे पानी किसका आता है? झेलम नदी का पानी आता है। ये किस जगह पे आपको मिलेगी? श्रीनगर के अंदर आपको मिलेगी। इंडिया के अंदर पहला फ्लोटिंग सेंटर अमेज़न का ओपन हुआ है। इंडिया के अंदर पहला अमेज़न का जो फ्लोटिंग सेंटर है इसको ओपन किया गया है कहाँ पे? डल लेक में। आपको याद होगा कुछ समय पहले मैंने आपको बताया था बैंकिंग फैसिलिटी के लिए एसबीआई ने भी अपना एक सेंटर खोला था, कहाँ पर? डल लेक में। याद आ रहा है? एटीएम ओपन हुआ था। अब क्या हो रहा है यहाँ पे? अब यहाँ पर क्या ओपन किया गया है? फ्लोटिंग अमेज़न का एक सेंटर जो है वो ओपन किया गया। बट भैया क्यों क्यों क्यों? वो इसलिए ताकि अमेज़न से अगर कोई भी किसी चीज को ऑर्डर करता है तो उसकी डिलीवरी को समय पर पहुंचाया जा सके, किसी भी तरीके की कोई बाधा ना आए, कोई दुविधा ना आए। इसके लिए यहाँ पर फ्लोटिंग स्टोर डल लेक में ओपन किया गया। डल लेक में ही सारी चीजें फ्लोटिंग वाली क्यों आती है? क्योंकि वहां पे एक फेस्टिवल होता है जिसका नाम है शिकारा फेस्टिवल। कौन सा फेस्टिवल होता है? शिकारा फेस्टिवल जो है वो मनाया जाता है। तो ये सबसे पहला सेंटर है जो कि आपको फ्लोटिंग रूप में देखने को मिलेगा, जिसका नाम क्या है? फ्लोटिंग स्टोर या फिर फ्लोटिंग स्पेस स्टोर। किसका है? अमेज़न का ये सेंटर आपको मिलेगा। यहाँ पे जो बोट है उस बोट का नाम भी है सेलेक्ट टाउन। जो बोट है, जिस बोट पे इसको ओपन किया गया उसका नाम है select town. May be question आपसे सेलेक्ट टाउन करके पूछ ले तो इसको याद रखिएगा, ठीक है। इसी का नागिन लेक का नाम सुना है? है? हाँ, अगला अगला फ्लोटिंग सेंटर तुम्हारे घर के बाहर बनेगा, रुक जाओ, गजब ही है। तो यहाँ पर ये जो लेक है ना, इस लेक में भी आने वाले टाइम में एक सेंटर ओपन किया जाएगा, बट अभी कहाँ आ रहा है? अभी डल लेक के अंदर आया है। फाइन, ओके। सेकेंडली याद रखिएगा, अगर हम वुलर लेक की बात करेंगे तो ये इंडिया का सबसे बड़ा फ्रेश वाटर लेक है। इंडिया का सबसे बड़ा फ्रेश वाटर लेक कौन सा हो जाएगा? लेक वुलर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। चलिए आइए सवालों की तरफ चलते हैं, बताइएगा सवाल। कहा जा रहा है इंडियन फुटबॉल टीम ने अभी हाल ही में हीरो इंटरकॉन्टिनेंटल कप जीता था, कहां पे? कलिंगा स्टेडियम भुवनेश्वर के अंदर। आपको बताना है कि टीम इंडिया ने किसको हराया था। इसमें आपको याद होगा कि कैप्टन कौन थे, तो कौन हो जाएंगे? सुनील छेत्री जी कैप्टन थे। आपको बताना है कि हराया कौन सी टीम को था, तो ये कौन सी टीम थी? लेबनान। अगला, कौन सी ऐसी डिस्ट्रिक्ट है उड़ीसा के अंदर जिसको अभी हाल ही में सबसे पहला प्राइज दिया गया है नेशनल लेवल पर fourth water award, तो ये होगी गंजम डिस्ट्रिक्ट। याद तो होगी ना गंजम डिस्ट्रिक्ट। गंजम डिस्ट्रिक्ट की अगर हम बात करें तो ये क्या है? चाइल्ड मैरिज फ्री है। क्या है? चाइल्ड मैरिज फ्री आपको ये डिस्ट्रिक्ट उड़ीसा में देखने को मिलेगी। अगला सवाल, who is the president of Belarus? Belarus तो आप जानते हैं, जहां पे भी किसी के समझौते की बात आती है तुरंत कूद के आता है ये कंट्री। तो कहा जा रहा है कि ये बताइए भाई अभी क्या वैगनर एंड रशिया इनके बीच में सुलह कराने के लिए बेलारूस बीच में आया था, यहाँ के प्रेसिडेंट का नाम क्या है? What is the name of the president? तो तालाब, चलो बताओ नेम ऑफ द प्रेसिडेंट क्या होगा इसका आंसर? ए होगा। ओके, इसका आंसर बनेगा अलेक्जेंडर। अगला है a new social media platform जिसको अभी हाल ही में लॉन्च किया गया। ये मैंने आपको बर्निंग इशू में पढ़ाया था। मेरे तो इतने सारे ऐसे बच्चे हैं जो बर्निंग इशू देखते ही नहीं मेरा, उनको जरूरत नहीं है। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर बनेगा थ्रेड। क्या है? थ्रेड। ये कौन लेकर आया? मेटा लेकर आया। किसके बराबरी में? ट्विटर के बराबरी में थ्रेड को अभी हाल ही में लॉन्च किया गया था। ठीक है, अगला सवाल, नॉन फॉसिल फ्यूल की अगर हम बात करें तो परसेंटेज हमारे इंडिया के अंदर इंस्टॉलेशन पावर जनरेशन कैपेसिटी कितनी है? तो अभी प्रेजेंट टाइम में 33 है, आने वाले टाइम में 38 हो जाएगी। ठीक, चल आहा, सच सच बताना आप में से कितने लोग ऐसे हैं जिनको वीडियो गेम खेलना बड़ा अच्छा लगता है? हाँ जी, हाउ मेनी ऑफ यू, बताइए तो जरा वीडियो गेम। चलिए आते हैं सवालों की तरफ। कहा जा रहा है कि अभी हाल ही में इंडिया का सबसे पहला स्टेट ऐसा कौन सा बना है जहां पे पहला ऑनलाइन गेमिंग इंडस्ट्री यानी कि MP state escort academy open की गई है? तो इसका आंसर क्या होगा? महाराष्ट्र इसका राइट आंसर। क्या है? महाराष्ट्र नहीं बल्कि एमपी इसका राइट आंसर। अरे ये देखो ना, ठीक। चलिए देखिए, पहले तो हम बात करते हैं जैसे कि गैम्बलिंग है, ये सारे जो गेम्स होते हैं बहुत सारे स्टेट ने इसके ऊपर प्रतिबंध लगाया हुआ है। बट आपको मालूम है कि आजकल हमारी जो लाइफ है वो पूरी तरीके से मोबाइल के ऊपर ही डिपेंडेंट है। हम खाना खाने बैठेंगे तो भी हम मोबाइल चलाएंगे, हम कुछ पढ़ रहे होंगे तो भी यूज, मतलब मैक्स ऑफ द टाइम हम वीडियो से ही पढ़ते हैं तो भी हम मोबाइल चलाएंगे, हम सोने जाते हैं तो भी हम मोबाइल का इस्तेमाल करते हैं। मतलब हमारी जो लाइफ है ना वो पूरी तरीके से मोबाइल के ऊपर ही डिपेंड हो चुकी है, राइट। तो एमपी ने कहा एक काम करते, बोला क्या? तो एमपी ने कहा कि हम एक एकेडमी ओपन करते हैं, जैसे कि स्कूल होते हैं वैसे हम एक एकेडमी ओपन करते हैं और ये किसको फोकस करेगी? ऑनलाइन गेमिंग को बढ़ावा देने का काम करेगी। यानी कि जिनको यहाँ पे ऑनलाइन गेमिंग नहीं आती है उनको सिखाया भी जाएगा, अलग-अलग ऑनलाइन गेम को डेवलप भी किया जाएगा, साथ ही साथ में अगर कभी जरूरत पड़ी तो यहाँ पे ऑनलाइन गेम के जो टूर्नामेंट है उनका आयोजन भी किया जाएगा। कौन-कौन से गेम्स को ये फोकस करेंगे? तो वो सभी गेम जो कि एशियन गेम्स के अंदर आते हैं, वो सभी गेम्स जो कि आपके ओलंपिक्स के अंदर आते हैं, इन सभी गेम्स को ये फोकस करने वाले हैं। ये सबसे पहला कहाँ पर आ रहा है?
हाँ तुम तुम तो जरूर जाना। ये सबसे पहला कहाँ पे आ रहा है? एमपी के अंदर इसको ओपन किया जाएगा। एमपी के अंदर इस यूनिवर्सिटी को या आप कह सकते हैं इस एकेडमी को स्टैब्लिश किया जाएगा, जिसका नाम क्या हो जाएगा? इसका नाम है स्टेट स्पोर्ट्स एकेडमी। क्या है? ई स्पोर्ट है। ई स्पोर्ट, ई स्पोर्ट का मतलब क्या हो गया? ऑनलाइन स्पोर्ट, ठीक है। अब इन, देखो इंडिया ने अब इसको ऑफिशियली एक्सेप्ट कर लिया है कि भाई ई स्पोर्ट हमारे यहाँ पे चलेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, है ना। तो अब जब इंडिया ने एक्सेप्ट कर ही लिया है तो उसके लिए एकेडमी खोलना कोई बहुत बड़ी चीज नहीं हो गई है। तो यहाँ पे इस एकेडमी को ओपन किया जाएगा। ये अनाउंसमेंट किसने किया है? ये अनाउंसमेंट किया गया है यहाँ पे यशोधरा राजे के द्वारा। किसके द्वारा? यशोधरा राजे के द्वारा। कौन है भाई? तो ये है minister of state for sports, minister of state for sports. अगर हम मिनिस्टर ऑफ स्पोर्ट्स की बात करेंगे तो ये कौन हो जाएंगे? ये है अनुराग ठाकुर। कौन है? अनुराग ठाकुर जी हैं, ठीक है। तो अब ये यहाँ पर आ गया है। कितनी खुशी हो रही है तपन को देखो, अभी चला जाए। अच्छा, आपका सबसे फेवरेट गेम कौन सा है? जब आप लोग फोन पे अपने दोस्तों को कनेक्ट करके जब आप गेम खेलते हो, ऐसा हो नहीं सकता कि नहीं खेलते होगे। जल्दी से बताओ यहाँ पे क्या होगा। और हाँ, एक चीज और, ये जो ऑनलाइन गेम्स वगैरह होंगे, यहाँ से जितना भी जीएसटी कलेक्ट होगा वो 28% होगा। अभी इसके ऊपर कुछ बताया नहीं है, मैंने आपको ये न्यूज पढ़ाई थी जब जीएसटी काउंसिल की बैठक हुई थी। अब देखते हैं कि यहाँ पे क्या-क्या चेंजेस होते हैं, ठीक है। लूडो खेलते हैं बेटा, ऑनलाइन गेम के चक्कर में इधर के लोग उधर और उधर के लोग उधर चले जा रहे हैं। तुम कैसी बातें कर रहे हो? यहाँ और ऑनलाइन गेम्स को बढ़ावा दिया जा रहा है, पता नहीं दुनिया चाहती क्या है। गैम्बलिंग जो है इसके ऊपर प्रतिबंध लगाया गया है कर्नाटका के अंदर, आंध्रा के अंदर। ये वो स्टेट्स हैं जिन्होंने इसके ऊपर पूरी तरीके से बैन लगाया हुआ है। अगर हम एमपी की बात करें तो इसमें यानी कि ये जो आपकी एकेडमी आएगी, इस एकेडमी में बोला गया है कि 80% की जो सीटें होंगी वो एमपी के ही लोगों के लिए रिजर्व होंगी, बाकी 20% सीट जो है वो ऑल ओवर इंडिया के लिए होने वाली है। नेक्स्ट पॉइंट इन्होंने बताया कि हमारे यहाँ पे पॉसिबिलिटीज होंगी तो हम टूर्नामेंट का भी आयोजन करेंगे। For example Khelo India, Khelo India games. ये खेलो इंडिया गेम्स कौन से वाले अभी हुए थे? फिफ्थ वाले यहाँ पे ऑर्गेनाइज किए गए थे। कौन से वाले? फिफ्थ वाले। इसका मैस्कॉट क्या था? आशा। इसका मैस्कॉट क्या था? आशा इसका मैस्कॉट रखा गया था, ठीक है। चलो सवालों पे आओ, बताइए। डच गवर्नमेंट, डच गवर्नमेंट अभी हाल ही में यहाँ पर क्या हुआ था, इनकी जो सरकार है वो कोलैप्स हुई थी, यानी कि नीदरलैंड की बात हो रही है। तो आपसे कहा जा रहा है कि यहाँ के पीएम का नाम क्या है जिन्होंने अभी हाल ही में अपना इस्तीफा दिया था, तो इसका आंसर क्या होगा? Mark Rutte. अगला, ओडिशा सरकार के द्वारा अभी हाल ही में सेंट्रल गवर्नमेंट से 21-22 के लिए यहाँ पर कुछ अमाउंट जो है वो रिसीव किया गया। आपको बताना है कि किसके रिफॉर्म्स के लिए रिसीव किया गया है, किसके रिफॉर्म्स के लिए, तो ये एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स के लिए ये अमाउंट अभी दिया गया था। अगला सवाल, there was a massive protest, France के अंदर आपको प्रोटेस्ट देखने को मिला था, क्यों देखने को मिला था? किसी टीनेजर को मारा गया था, इमिग्रेशन पॉलिसी, प्राइस हाई या फिर पेंशन रिफॉर्म, किस चीज के लिए अभी यहाँ पे प्रोटेस्ट हुआ था बताइए।
ये आप बताओ। अगले पे आते हैं, डिप्टी स्पीकर उड़ीसा, ये भी यार तुम ही लोग बताओगे। स्पीकर की बात करें तो स्पीकर तो ये हो जाएंगे। हम्म, इसका आंसर बताओ। शूटिंग के शूटिंग के अरे अभी का पूछा है, अभी लेटेस्ट वाला पूछा है, जून जुलाई की बात हो रही है, जून जुलाई की बात हो रही है। सोचो सोचो, दिमाग के घोड़े दौड़ाओ जरा इन क्वेश्चंस पे। अगला देखिएगा, Who is the present CM of Arunachal Pradesh? Arunachal Pradesh, ठीक है, पेंशन के लिए था, करेक्ट करेक्ट। आइए एक और न्यूज पढ़ते हैं, उसके बाद चलते हैं टाइगर के बारे में बात करेंगे। हाँ, मैंने आपको बोला था कि मोदी जी गुजरात और राजस्थान की यात्रा पे गए हुए थे, तो गुजरात का तो हमने अलग से पढ़ लिया था, बट राजस्थान का नहीं पढ़ा था। आओ राजस्थान का पढ़ते हैं भाई। सवाल कहा जा रहा है कि यूरिया गोल्ड अभी हाल ही में पीएम मोदी के द्वारा जो है वो लॉन्च किया गया। ये कहाँ पे लॉन्च किया गया? तो ये राजस्थान के अंदर लॉन्च किया गया। अब यहाँ पे पॉइंट है क्या, आइए जानते हैं क्या है यूरिया गोल्ड। पहले तो समझो ये यूरिया का इस्तेमाल होता क्या है के लिए है, है ना। ये जो यूरिया है ना, इसका इस्तेमाल किया जाता है एग्रीकल्चर के अंदर। किसके अंदर? एग्रीकल्चर के अंदर इसका इस्तेमाल किया जाता है। ये जो यूरिया होता है इसका यूज होता है नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए। किसके लिए? नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप यूरिया की बात नहीं करें, अगर आप यहाँ पे बैक्टीरिया की बात करें तो नाइट्रोजन फिक्सेशन में कौन-कौन हेल्प करता है? तो पहला तो हो जाएगा एजोबैक्टर, जो सबसे ज्यादा पेपर में पूछा जाता है। कौन सा? एजोबैक्टर। दूसरा कौन सा होगा? दूसरा होगा बेसिलस। ये दूसरा है जो आपके पेपर में सबसे ज्यादा आता है। तो यूरिया जो है जब तक वो मिट्टी में नहीं होगी तब तक क्या होता है, फसल अच्छी नहीं होती है। तो अब यूरिया के लिए जो किसान है उनको ज्यादा पैसा देना पड़ता था, बड़ी दिक्कतें होती थी। तो अब क्या हुआ, यूरिया गोल्ड आया। एक ये नई वैरायटी है, किसकी? यूरिया की। अच्छा, नई वैरायटी है, ओके। कहाँ पे लॉन्च हो रही है? राजस्थान में इसको लॉन्च किया गया। अब इस वैरायटी की खास बात क्या है? ये जो यूरिया गोल्ड है इसकी खास बात ये है कि इसके ऊपर आप देखेंगे तो आपको क्या मिलेगा, यूरिया क्या होगा, सल्फर की कोटिंग आपको देखने को मिलेगी। किसकी कोटिंग होगी? सल्फर की कोटिंग आपको देखने को मिलेगी। किसके ऊपर? यूरिया के ऊपर, ठीक है। चलो ठीक, यूरिया के ऊपर सल्फर की कोटिंग कर क्यों रहे हैं? तो इसका मेन रीजन है कि सॉइल की क्वालिटी को बेहतर बनाने के लिए ऐसा किया जा रहा है। फाइन। अब यहाँ पे जो यूरिया है जिसके ऊपर सल्फर की कोटिंग है और एक यूरिया है जो कि नॉर्मल यूरिया है, तो दोनों में कोई डिफरेंस होगा। तो जो यूरिया है, अगर मान लीजिए कि हम इसका इस्तेमाल कर रहे हैं 20 किलो, है ना, तो इससे जो प्रॉफिट हो रहा है वही सेम प्रॉफिट हमको यूरिया गोल्ड जब हम इस्तेमाल कर रहे हैं तो 15 किलो में ही हमें प्रॉफिट हुआ जा रहा है। तो हम किसके साथ में जाएंगे? ऑब्वियस सी बात है, हम यूरिया गोल्ड के साथ में जाएंगे। तो यूरिया गोल्ड जो है ये अब आ चुका है। अब आप सोच रहे होंगे कि मैम फिर इसको डेवलप किसने किया? तो National Chemical Fertilizer Limited, National Chemical फर्टिलाइजर लिमिटेड ने इसको बनाया है। आपके दिमाग में एक और पॉइंट आना चाहिए कि कुछ समय पहले यूरिया जो है वो नीम कोटेड भी तो आई थी, लेकिन ये वाली उससे भी बेहतर है, ये वाली उससे भी ज्यादा बेहतर है। तो इससे प्रॉफिट क्या-क्या होंगे? पहला प्रॉफिट, सल्फर की जो डेफिशिएंसी रहती है यानी कि इसकी जो कमी होती है अब वो पूरी हो जाएगी। दूसरा पॉइंट, जो किसान हैं, जो फार्मर्स हैं, उनको पैसे थोड़े कम खर्च करने पड़ेंगे। तीसरा, अब सिर्फ यूरिया के साथ में ही सल्फर भी आपको मिल रहा है, तो एक तीर से दो शिकार यहाँ पर हो रहे हैं। और चौथा पॉइंट जो यहाँ पर ये है कि यहाँ पे अब जब आप खेती के लिए जो पैसा लगाओगे, जो इनपुट होगा वो भी आपका कम लगेगा। तो ये कुछ प्रॉफिट्स आपको देखने को मिल रहे हैं, ठीक है ना। तो ये याद रखिएगा कि ये प्रॉफिट्स हैं। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर कि सॉइल जो है उसकी फर्टिलिटी सबसे बेहतर किसकी प्रेजेंस में होती है, एनपीके। किसकी प्रेजेंस में होती है? एनपीके के प्रेजेंस में आपको ये आपको सबसे बेहतर देखने को मिलेगा। हाँ बिल्कुल ठीक है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा कि यहाँ पर यूरिया का एक नया फॉर्म आया है। यूरिया का काम क्या होता है? नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम होता है। काफी सारे ऐसे बैक्टीरियाज होते हैं जो कि नाइट्रोजन फिक्सेशन में हेल्प करते हैं, वो ये लिख दिया। यूरिया गोल्ड जो है उसमें कितना डिफरेंस आता है वो भी बता दिया। इसमें सल्फर का इस्तेमाल किया गया है, ठीक है। किसका? सल्फर का जो इस्तेमाल है वो यहाँ पर किया गया है। अच्छा, इतना ही नहीं हुआ है, चलो यही बता दें। इसी के साथ में क्या हुआ है, पीएम किसान योजना जो है इसका फोर्टीन्थ इंस्टॉलमेंट इसको भी लॉन्च किया गया। अब ये पीएम किसान योजना का चौथा इंस्टॉलमेंट का क्या मतलब है? अरे भाई 2019 में पीएम किसान योजना आई थी जिसके अंदर किसानों को फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड किया गया। इस फाइनेंशियल सपोर्ट में 6000 रुपए दिए जाते हैं। कितने इंस्टॉलमेंट में? तीन। हम बहुत पीटा एनपीके का फुल फॉर्म, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। अरे ये बेकार के सवाल क्लास में पूछ के डिस्ट्रैक्ट मत किया करो, ठीक है। नहीं पढ़ने की इच्छा है तो आराम से सो जाया करो, मैं तो कह रही हूँ, ठीक, आराम से सो जाया करो। मैं बिल्कुल नहीं कह रही कि सुबह उठ के क्लास में आओ, ठीक। ये थ्री इंस्टॉलमेंट्स में प्रोवाइड किया जाता है, तो इसका फोर्टीन्थ इंस्टॉलमेंट जो है वो रिलीज किया गया। आइए सवाल पे आइए, बताइए विच इन, यार ये ये current affairs होते हैं, मतलब पढ़ने में भी अच्छा लगता है। High current affairs. Indian won the Canada Open, अभी हाल ही में कौन जीता है जुलाई के अंदर? तो ये जीता गया है किसके द्वारा? लक्ष्य सेन। अगला, नेक्स्ट एशियन गेम्स जो हैं उनको कहाँ पर कंडक्ट किया जा सकता है, मतलब अभी वाले जो होंगे ये कहाँ होगा? हुआंगजू के अंदर। कहाँ होगा? हुआंगजू के अंदर। अगला सवाल, सैफ चैंपियनशिप जो है ये हुई थी कब? जून के अंदर 2023 में। आपसे कहा जा रहा है कि इंडिया ने जब इस टाइटल को जीता तो इंडिया के पास में टोटल ये कितने टाइटल्स हो चुके? सात। अगला, डच गवर्नमेंट, ये तो मैंने आपको बता ही दिया, ठीक है। ये देखिए, आइए चलें, टाइगर।
सुनो भाई, ये भी आपका एडिटोरियल का पार्ट है क्योंकि इसमें भी डेटा आया है, सुनिएगा। आप सबको याद होगा कि इंटरनेशनल टाइगर डे जो है ये सेलिब्रेट किया गया ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई को। इसी तारीख को क्यों होता है? क्योंकि सेंट पीटर्सबर्ग रशिया के अंदर दो हज़ार, 2009 में क्या होता है, टाइगर्स की सेफ्टी के लिए यहाँ पर तुम्हारी पिक है, ओए होए, यहाँ पे क्या हुआ था, एक बैठक का आयोजन हुआ था। 2010 से डिसीजन ले लिया गया कि इंटरनेशनल लेवल पर टाइगर डे जो है वो सेलिब्रेट किया जाएगा। अगर हम आईयूसीएन की लिस्ट की बात करेंगे तो ये आपको इंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर देखने को मिलेंगे। अब भाई इसका सर्वे हुआ, मैंने आपको पिछले क्लास में बताया था कि प्रोजेक्ट टाइगर जब इंडिया में आया था तो वो समय कितना था, 1973 का टाइम था। उस टाइम पे इंडिया के अंदर आप देखेंगे तो उस टाइम पे इंडिया के अंदर टाइगर्स की पॉपुलेशन इतनी थी, ठीक। उसके बाद में अभी कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया था 3167 ये टाइगर की पॉपुलेशन 2022 तक की थी, यही तो बताया था। अब यहाँ पर एक बार फिर से डेटा जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट ने रिलीज किया है। मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट ने बताया कि अभी भी एमपी जो है वो टाइगर स्टेट है। इसका मतलब क्या हो गया कि मैक्सिमम टाइगर की जो पॉपुलेशन है वो आपको कहाँ मिल रही है, एमपी के अंदर मिल रही है। लेकिन अगर हम जीरो की बात करें तो मिजोरम जो स्टेट है वहां पर आपको एक भी टाइगर देखने को नहीं मिल रहा है। अगर हम यूनियन टेरिटरी की बात करें तो यूनियन टेरिटरी में जम्मू एंड कश्मीर है जहां पे एक भी टाइगर आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये चीज यहाँ पे थी। अच्छा, जब 2022 का डेटा आया था जिसमें 3167 टोटल टाइगर की पॉपुलेशन थी, तो इसमें से 785, इसमें से 785 टाइगर जो थे वो एमपी के अंदर ही थे। कहाँ पे थे? एमपी के अंदर ही आपको देखने को मिले। तो अब यहाँ पर क्या आया है, एक बार फिर से ये स्टेट जो है वो आपको नंबर वन पे देखने को मिल रहा है और इसमें नंबर टू नंबर थ्री कौन कौन से उनको भी देख लेते हैं, ठीक है। तो नंबर वन पे एमपी हो गया, नंबर टू पे कौन है, कर्नाटका। पहला दूसरा तो याद ही रख लो, तीसरे पे कौन है, उत्तराखंड, चौथे पे कौन है, महाराष्ट्र। ये चार आपके टॉप स्टेट आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए कि पिछली बार से इस बार का जो डेटा आया है, यानी कि 2022 से 2023 का जो डेटा आया, तो इसमें टाइगर्स की पॉपुलेशन बढ़ी है क्या? तो इसमें बताया गया है टाइगर्स की पॉपुलेशन इतनी हो गई है। ध्यान से देखिएगा, टाइगर की पॉपुलेशन कितनी हो गई है, टाइगर की पॉपुलेशन हो गई है 3925। इसमें एक आधे तुम लोग भी तो हो गए, है ना। और अगर हम एनुअल ग्रोथ रेट की बात करें तो एनुअल ग्रोथ देख रहे हो आजकल तो जीडीपी तो छोड़ो, यहाँ पे भी हम लोग को ग्रोथ रेट पढ़ना पड़ रहा है। ग्रोथ रेट कितना है? 6.1% ग्रोथ रेट आपको देखने को मिला है, ठीक। तो ये यहाँ पर याद रखिएगा। तो ये पूरा का पूरा डेटा जो है यहाँ पर शेयर किया गया है। पहले कितना था? 526, अभी कितना हो गया है? 785 यहाँ पे टोटल हो गया है। अगर आपसे पूछा जाता है कि भाई ये बताओ जब प्रोजेक्ट टाइगर आया था तो कहाँ से आया था? जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क या फिर रामगंगा टाइगर रिजर्व? कहाँ? उत्तराखंड से। और उस समय पर वहां पे अगर हम देखें तो सबसे ज्यादा आपको टाइगर उस समय पे मिला करते थे। कितने? 260। कितने? 260। ठीक है, चलिए अब ये तो बात हो गई इसके बारे में। आ, एक सेकंड यहीं पे लिख के बता दें। चलो अब बताना शुरू करिएगा। टी इंटू टू अवार्ड किसको दिया गया? तो सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व तमिलनाडु के अंदर इसको ये अवार्ड दिया गया। फिफ्टी थर्ड नंबर का जो टाइगर रिजर्व है वो कौन सा हो जाएगा? That is Ranipur tiger reserve. कहाँ पर? यूपी के अंदर आपको ये मिलेगा। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, जब यहाँ पर ये सारी चीजें हो गई तो मैंने आपको बताया था सेवेंटी परसेंट टाइगर की पॉपुलेशन इंडिया में है, लेकिन अब ये बढ़ गई है। कितनी हो गई है? सेवेंटी फाइव परसेंट टाइगर की पॉपुलेशन इंडिया में हो चुकी है। अभी हाल ही में एक एडमिनिस्ट्रेटिव रिपोर्ट आई थी, एडमिनिस्ट्रेटिव रिपोर्ट आई थी किस चीज के लिए? टाइगर रिजर्व्स के लिए। उसमें टॉप किसने किया था? पेरियार, पेरियार टाइगर रिजर्व केरला ने इसके अंदर टॉप किया था। किसने? केरला ने इसके अंदर टॉप किया था। हाँ, पीलीभीत पिछली बार था, करेक्ट। ओके, तो ये सारा का सारा डेटा जो है इसको याद रखना। बहुत सारा कंटेंट यहाँ पे आपको बता दिया है, बस अब आपको क्या करना है, याद रखना है, ठीक, करेक्ट। पेरियार। आ जाओ बेटा सवाल पे आते हैं। बड़े अच्छे क्वेश्चन आए थे उड़ीसा में, है ना। Okay, all quiet on western front. एक तो यहाँ मूवियों के नाम गरीमत है, कल से क्लास में एक ऐसा ना आने लगे जो अपना नाम रख के आएगा बारबी। चलिए बताइए, आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 का जो फाइनल मैच है वो कहाँ खेला जाएगा? तो ये आएगा नरेंद्र मोदी स्टेडियम के अंदर। तुम्हें क्या लगता है फाइनल किसका किसका होगा? What do you think? हाँ, टाइगर का जो सेंसस है वो हर चार साल पे होता है। बिल्कुल, मैंने नहीं बोला टाइगर का सेंसस है, no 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 no, tiger का डेटा आया है, टाइगर का सेंसस नहीं आया, वो चार साल पे होगा। चलिए, India won Asian kabaddi championship. अभी आपने देखा था कि मैंने आपको पढ़ाया था इंडिया का कबड्डी चैंपियनशिप कहाँ हुआ था? यूएई के अंदर, कोलकाता ने जीता था। यहाँ पूछा जा रहा है कि एशियन कबड्डी चैंपियनशिप बताइए, इंडिया डिफीटेड, इंडिया ने किसको हराया था इसके अंदर? India defeated Iran, Iran. Okay, चलिए इसका आंसर क्या होगा? ईरान इसका आंसर है। अगले पे international day against drug abuse, ये कब आएगा? ट्वेंटी सिक्स ऑफ जून को। अगला सवाल है, ये तो मैंने आपको बता, हाँ ये सवाल मैंने बता ही दिया था आपको लेबनान के अंदर, ठीक। अगला क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, ट्वेंटी से, देख रहे हो यूसीसी भी मैंने तुमको अलग से पढ़ाया था। जितने टॉपिक मैंने तुम्हें अलग से अभी पिछले दो महीने में पढ़ाए हैं, बर्निंग इशू में शाम को आठ बजे सब में से क्वेश्चन आए हैं। यूसीसी मैंने अलग से आपको पढ़ाया था। आर्टिकल नंबर कितना है? 44। किसके अंदर आएगा? डीपीएसपी के अंदर आएगा। कहा जा रहा है? Twenty second law commission head, इसका आंसर क्या होगा? ऋतुराज अवस्थी। कौन है? ऋतुराज अवस्थी। तो बर्निंग इशू के ऊपर थोड़ा फोकस किया करो, दस मिनट का क्लास होता है यार। रतन टाटा जी को मिला अवार्ड। आइए सवाल, कहा जा रहा है कि अभी हाल ही में महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा उद्योग रत्न अवार्ड से किसको नवाजा गया? तो जब रतन अवार्ड आएगा तो यहाँ पर ऑब्वियस सी बात है रतन टाटा जी के ही नाम आएगा। ओके, आइए जान लेते हैं सवाल। महाराष्ट्र सरकार के द्वारा यहाँ पे उद्योग रत्न अवार्ड जो है, उद्योग रत्न अवार्ड ये दिया जाएगा। किसके द्वारा? महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा। महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा ये हाईएस्ट अवार्ड है कौन से फील्ड में? इंडस्ट्री के फील्ड में। कौन से फील्ड में? इंडस्ट्री के फील्ड का ये हाईएस्ट अवार्ड है। ये अवार्ड पहली बार दिया जा रहा है, ये पहला एडिशन है, this is a first edition. किसको मिल रहा है? रतन टाटा जी को इस अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। अब आप समझ ही गए होंगे कि इनको अवार्ड क्यों मिलेगा। ऑब्वियस सी बात है कि इनका मैक्सिमम कंट्रीब्यूशन रहा है इंडस्ट्रीज के अंदर, जिस वजह से इनको इस अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। टाटा कंपनी कोई आज की कंपनी थोड़ी ना है, टाटा कंपनी है कब की? 1868 की। कब की है? 1868 की कंपनी है। जमशेद जी टाटा जी ने शुरुआत की थी और एमडी कौन हो जाएंगे? नटराजन जी प्रेजेंट टाइम के इसके एमडी हो जाएंगे। आपको नाम याद होगा साइरस मिस्त्री, जिनकी अभी हाल ही में डेथ हुई थी कार एक्सीडेंट में, तो उनका नाम भी टाटा सन्स के साथ में जुड़ा हुआ था, तो इनको ये अवार्ड मिलने वाला है। चलिए अच्छी बात है। अब इनके नाम पे और कौन-कौन से अवार्ड हैं? अभी आपको याद होगा order of Australia, order of Australia ये अवार्ड दिया गया। उसके बाद में असोम वैभव अवार्ड, कौन सा? असोम वैभव अवार्ड, ये अवार्ड आसाम ने दिया। उसके बाद में पद्म भूषण अवार्ड भी इनके नाम पर आएगा और विभूषण भी आएगा। तो भूषण कब आएगा? 2000 में आएगा। और विभूषण कब आएगा? 2008 में इनको ये अवार्ड दिया गया। ठीक है, अब महाराष्ट्र आया है तो महाराष्ट्र के अंदर कुछ और भी अवार्ड्स हैं जो दिए जाते हैं। पहला अवार्ड, आज एक तारीख हो गई, आज कोई अवार्ड मिलना है, याद है? लोकमान्य तिलक अवार्ड किसको मिलेगा? मोदी जी को, क्योंकि मोदी जी आज होंगे कहाँ पर? पुणे के अंदर। देखो हम लोग कितना आगे चल रहे हैं भाई, हमें पता है कि आज मोदी जी कहाँ जाने वाले हैं। इससे बेहतर और क्या हो सकता है। इसके अलावा महाराष्ट्र के द्वारा एक और अवार्ड दिया जाता है, वो कौन सा हो जाएगा? वो है महाराष्ट्र भूषण अवार्ड। कौन सा? महाराष्ट्र भूषण अवार्ड। ये महाराष्ट्र भूषण अवार्ड किसको दिया गया है? तो अप्पा साहेब धर्म अधिकारी, अप्पा साहेब धर्म अधिकारी को। उसके बाद में लता, ये दीनानाथ यानी कि लता मंगेशकर जी के नाम पर, लता मंगेशकर जी के नाम पर अवार्ड दिया गया। पहला वाला मोदी जी के नाम पे गया था, दूसरा वाला आशा भोसले।
दूसरा वाला आशा भोसले जी के नाम पर। ठीक है, तो ये यहाँ पर आपको याद रखना है कि किसके नाम पे कौन सा अवार्ड है, कौन सा अवार्ड कब किसको दिया गया है। फाइन, चलो बताओ। हाँ जी, माइल्स फ्रैंकलिन लिटरेरी अवार्ड जो है 2023 का, इस अवार्ड से किसको नवाजा गया? इस अवार्ड से किसको नवाजा गया बताएं। इसका आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? ये बनेगा यहाँ पे शंकारी चंद्रन। कौन? शंकारी चंद्रन। ये मैंने आपको बताया था। ये अवार्ड कहाँ मिलेगा? ऑस्ट्रेलिया के अंदर, और ये लिटरेचर के फील्ड में अवार्ड दिया जाता है। International Annie award, international Annie award ये किसको मिला था? थलपी प्रदीप। किसको? थलपी प्रदीप जी को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया। अगला है champion of health care innovation award US के अंदर, इस अवार्ड से किसको सम्मानित किया गया? डॉक्टर एनी बेरा। अगला इकोनॉमिक टाइम्स का HR world future skill award 2023, ये अवार्ड किसको दिया गया? तो ये अवार्ड गया है एनटीपीसी को। किसको गया है? एनटीपीसी को। सोचो सोचो सोचो, एनवायरमेंट वाला पूछा है मैंने, ये गया है एनटीपीसी को। और गोल्डन पिकॉक एनवायरमेंट ये गया है अदानी ग्रुप को, ये गया है अदानी ग्रुप को। ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा। चलिए, आहा, बड़े देर से आधे तो इंतजार कर रहे होंगे ये न्यूज कब आएगी, मैम ने तो बोला था पढ़ाएंगे। चलिए सवाल, सवाल यहाँ पे आया है क्या? अटल बीमित, ये देखो यहाँ पर क्वेश्चन ही नहीं चेंज है, सॉरी कोई बात नहीं, सीधे आ जाओ न्यूज के ऊपर। भाई क्या आया है? सीएम कमांड सेंटर आया है। क्या है? CM command centre. अब ये सीएम कमांड सेंटर कौन सी बात है? देखो कमांड का मतलब क्या होता है? किसी चीज को रेगुलेट करना। अब जैसे हम लोग के घरों में क्या होता है, जैसे तुम लोगों के साथ में अभी प्रेजेंट टाइम में होता होगा, सुबह जब नहीं उठते होते होगे तो फ्लाइंग खड़ाऊं आती होगी, जो फ्लाइंग खड़ाऊं आती है फिर वो तुम्हें क्या करती है, पूरी तरीके से कमांड करती है, है ना। मम्मी ने बोला उठ जा बेटा पढ़ ले, तो उठ के तुम पढ़ने बैठ जाते हो। मम्मी पढ़ने के बाद में दूसरा काम बताएंगी, तीसरा काम बताएंगी, सारे काम तुम्हें करने पड़ते हैं। क्यों? Because mummy is taking the command over you. तुम्हारे ऊपर कमांड कौन कर रहा है? मम्मी कर रही। अब उसी तरीके से सीएम कमांड सेंटर बनाया गया। अच्छा, अब इसमें होगा क्या? इसमें ये होगा कि यूपी के अंदर जो आबादी है, यानी कि यूपी के अंदर की जो पॉपुलेशन है, जिसमें 24 करोड़ लोगों को कवर किया जाएगा, किसके अंदर? इस सेंटर के अंदर। होगा क्या? कुछ नहीं, तुम्हारी समस्याओं का समाधान। क्या है? तुम्हारी समस्याओं का समाधान। यहाँ पे हुआ क्या, लाल बहादुर शास्त्री सेंटर जो बना है लखनऊ के अंदर, वहां पे इसको लॉन्च किया गया, जिसके अंदर सिंपल सी बात है कि स्टेट गवर्नमेंट की जितनी भी स्कीम्स हैं इन सब का प्रॉफिट जो है वो हर एक व्यक्ति तक पहुंचे। इन केस वो नहीं पहुंच पा रहा है तो आप यहाँ पर आके क्या कर सकते हो, अपनी कंप्लेन कर सकते हो, अपने ग्रीवेंसेस बता सकते हो और उन सबका सोल्यूशन ले सकते हैं। अगर हम स्टेट की बात करें तो यूपी के अंदर टोटल अभी इतनी स्कीम्स चल रही हैं, इसको लिखना मत।
यूपी के अंदर अभी करीबन 588 स्कीम्स चल रही हैं जिनके प्रॉफिट को लोगों तक पहुंचाने के लिए इसको लॉन्च किया गया है। CM command centre, one line में एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। हमारे यहाँ पे <laughs> दादाजी की कोल्हापुरी चलती है, अब देख लो भैया अपने हिसाब से। आइए यूपी आया तो कुछ और बातें करेंगे। मुख्यमंत्री खेत सुरक्षा योजना क्या है? मुख्यमंत्री खेत सुरक्षा योजना, ये योजना कहाँ आई? इसको यूपी के अंदर लॉन्च किया गया। उसके बाद में आया नंद बाबा योजना, ये किसके लिए आएगी? ये मिल्क के प्रोडक्शन के लिए इसको लॉन्च किया गया। फिर क्या आया था यहाँ पे? 16 डिजिट का, 16 डिजिट का यूनिकोड, क्या आया था? यूनिकोड किसके लिए? आपकी आइडेंटिटी के लिए एंड लैंड की आइडेंटिटी के लिए इसको लॉन्च किया गया था, ठीक है। अब यूपी के बारे में इतनी बातें तो हमने जान ही ली, अब यहाँ पे आ जाओ बेटा, जरा देखते हैं। पहला क्या है भाई, यहाँ पर लॉन्च किया गया था आपका फिशरी सेंटर, अटल जी के नाम पर। ये जो फिशरी इंक्यूबेशन सेंटर है ये अभी हाल ही में लॉन्च किया गया, कहाँ पर? केरला के अंदर। कहाँ आया? केरला के अंदर। दूसरा क्या है? दूसरा है सेमिकॉन इंडिया। क्या है? सेमिकॉन इंडिया। तो सेमीकंडक्टर्स की पॉलिसी को लाने वाला सबसे पहला जो स्टेट बना वो कौन सा है? वो है गुजरात। और इसकी बैठक का आयोजन कहाँ पे किया? इसकी बैठक का आयोजन गुजरात के अंदर किया गया। अगला, ये मैंने आपको बताया था बेंगलुरु वाला world cities cultural forum, world cities cultural forum कितने शहर आते हैं? 40। अभी कौन जुड़ गया? बेंगलुरु जो है वो इसका पार्ट बन गया है, ठीक है। क्या है? बेंगलुरु इसका पार्ट बन गया। ये आपको याद होगा लंपी डिजीज, कौन सी डिजीज थी? लंपी स्किन डिजीज थी। अभी हाल ही में कौन सा स्टेट है जो इसकी वजह से पॉजिटिव हो चुका है, यानी कि मैक्सिमम केसेस मिल रहे हैं, तो दैट इज नागालैंड। कौन सा होगा? नागालैंड। अगला यहाँ पे आपको याद होगा, ये मैंने आपको बताया था गिग वर्कर्स। कौन से वर्कर्स? गिग वर्कर्स। इनके लिए कहाँ पर बिल आया है? राजस्थान के अंदर। कहाँ आया? राजस्थान के अंदर इनके लिए प्रोजेक्ट आया था। चलो आज की आखिरी मेन न्यूज, उसके बाद में आते हैं one line. Congratulations to the team. अब देखो विमेन एम्पावरमेंट इसे कहते हैं, ध्यान से सुनिएगा। क्या हुआ है भाई, 100 नंबर की एनिवर्सरी अभी मनाई गई स्पेनिश हॉकी फेडरेशन की, जिसके अंदर इंटरनेशनल टूर्नामेंट का आयोजन किया गया। कहाँ पे? टेरेसा के अंदर। ये टेरेसा नाम की जगह कहाँ है? स्पेन में है। यहाँ पे एक हॉकी टूर्नामेंट का आयोजन किया गया। अब इसमें अलग-अलग जो कंट्रीज है उन्होंने पार्टिसिपेट किया था। मेंस की अलग थी और विमेन की अलग थी। अब विमेन वाले जो हॉकी के मैचेस हुए थे इसमें इंडिया वन पे रहा।
ध्यान से सुनिएगा, विमेंस वाले में कौन रहा? इंडिया वन पे आपको देखने को मिलेगा। अब इंडिया वन पे रहा है तो इंडिया ने किसको हराया होगा? किसी को तो हराया होगा ना, तो इंडिया ने स्पेन को ही हरा दिया। किसको? स्पेन को हराया। लेकिन अब अगर हम मेंस की बात करते हैं, अगर हम मेंस की बात करते हैं, ये देखते हैं यहाँ पे आपकी विमेंस टीम आपके सामने आपको नजर आ रही होगी। लेकिन अगर हम मेंस की बात करेंगे तो इंडिया वर्सेस नीदरलैंड हुआ था। क्या हुआ था? इंडिया वर्सेस नीदरलैंड हुआ था, जहां पे इंडिया ब्रॉन्ज मेडल के साथ आया। इंडिया तीसरे नंबर पे रहा, इंडिया तीसरे नंबर पे, ठीक है। तो मेंस टीम थर्ड पे रही, विमेंस टीम कहाँ पे रही? नंबर वन पे रही। इसको याद रखिएगा, मेन कहाँ पे थी और विमेन कहाँ पर थी, इंपॉर्टेंट है। फाइन। अभी आपको याद होगा कि जब ओलंपिक्स हुए थे तो ओलंपिक्स के अंदर विमेंस टीम ने खेला तो बहुत अच्छा था, लेकिन वो मेडल नहीं जीत पाए। बट ये जो मेंस वाली टीम थी इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था। ओके, चलो आज अब वन लाइनर की तरफ चलते हैं और ध्यान दीजिएगा कि इस क्लास के बाद में साढ़े ग्यारह बजे आपका क्लास है, जहां पे जुलाई का कंपाइलेशन पढ़ेंगे। अमित शाह जी ने एक किताब लॉन्च की है, memories never die. Exactly, memories never die. लेकिन मेमोरी भी ऐसी होनी चाहिए जैसे कि ssc जीएस के सवाल पूछता है और फटाक से क्वेश्चन है, झटाक से आंसर आए, है ना। चले, अमित शाह जी हैं एक्चुअल में विजिट पे। कहाँ गए हुए हैं विजिट पे? ये गए हुए हैं तमिलनाडु। और तमिलनाडु के अंदर ये कहाँ पे गए हुए हैं? रामनाथपुरम के अंदर गए हैं। ये वही जगह है जो कि एपीजे अब्दुल कलाम जी के नाम के साथ जुड़ी हुई है। तो एक यहाँ पे किताब आई है, किसको डेडिकेटेड है? एपीजे अब्दुल कलाम जी को डेडिकेटेड ये किताब है। ये किताब किसके द्वारा को ऑथर की गई है? नसीमा मरियर कायर। नसीमा मरियर कायर, इनके द्वारा इसको को ऑथर किया गया। लॉन्च कौन कर रहे हैं? अमित शाह जी ने लॉन्च किया। अगला इगा स्वेटिक। अगला क्या है? इगा स्वेटिक। मैंने अभी आपको बताया कि स्टुअर्ट ब्रॉड ने देखो अपना रिटायरमेंट ले लिया है, कल पढ़ेंगे इनके बारे में क्योंकि इनसे जुड़े हुए कुछ रिकॉर्ड्स भी हैं। इगा स्वेटिक ने अभी हाल ही में क्या किया है? टूर्नामेंट जीता है। इगा स्वेटिक हम सभी लोग जानते हैं, वेरी फेमस टेनिस प्लेयर, जिन्होंने ऑस्ट्रेलियन ओपन जीता था बाईस वाला। उसके बाद में फ्रेंच ओपन तो इन्होंने तीन बार जीत लिया। फ्रेंच ओपन आपको याद होगा कि इन्होंने तीन बार जीता है। और उसके बाद में अगर हम यूएस ओपन की बात करें तो यूएस ओपन भी इन्होंने जीता है। कहाँ से बिलोंग करती है? पोलैंड से ये बिलोंग करती है। तो यही पोलैंड के अंदर एक टूर्नामेंट हुआ है, डब्ल्यूटीए टाइटल हुआ है, जिसको इन्होंने चौथी बार जीता है, जिसको इन्होंने चौथी बार जीता है, ठीक है। तो आपको बस ये याद रखना है। अच्छा, हराया किसको है? तो जर्मनी के एक प्लेयर को हराया, बट उनका नाम हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं। तो इगा स्वेटिक की कंट्री याद रखिएगा, पोलैंड हो जाएगी। कितनी बार इन्होंने ग्रैंड स्लैम जीते हैं? Australian Open, French Open and US Open, तीनों के तीनों आपके पेपर में आएंगे, ठीक है। एशेज टेस्ट ड्रॉ हो गया, उससे कोई अपना मतलब ना आए भाई, नहीं आएगा पेपर में, ठीक है।
तो ये यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये सब सारी चीजें मैंने आपको बता दी आज के सेशन के अंदर। आई होप कि आपको सारा का सारा जो पॉइंट है वो समझ में आ गया होगा, आपने लिख लिया होगा। वेरी गुड। सेशन को एक बार लाइक करिएगा। आज की पीडीएफ में आपको जितने भी सीएम हैं उनकी पूरी लिस्ट मिलने वाली है, पीडीएफ को एक बार इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। ये है आपका आज का होमवर्क, ये मैंने कल दिया था, गिनती के कुछ बच्चों ने आंसर किया, जरा प्रॉपर इसका आंसर लिख के बताओ, ठीक है। अच्छा, पेड बैच के बारे में आपको बता देते हैं, पीडीएफ को आप डाउनलोड करिएगा कहाँ से, करंट अफेयर्स बाय कृति, वहां से आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। और इसके बाद में यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि आपका जो मेंस का बैच है वो स्टार्ट हो रहा है तीन तारीख से, जहाँ पे आपको ये सभी एजुकेटर्स मिलेंगे। मेरा वाला क्लास भी आपके लिए सात तारीख से शुरू होगा, पूरे महीने भर मेरे क्लासेस आपको मिलेंगे मेंस वाले, ठीक है। इसके अलावा प्रीलिम्स की बात करोगे तो वो बैच ऑलरेडी स्टार्टेड है, नहीं ज्वाइन किया तो ज्वाइन कर लीजिए विद द कोड KRATI10। और अभी आपसे हम मिलेंगे इस सेशन में साढ़े ग्यारह बजे इसी जगह पर। फाइन बेटा, जब तक नोट्स नहीं रिवाइज करोगे तब तक वैसे भी कुछ याद नहीं होगा। नोट्स रिवाइज करना मैंडेटरी है, ठीक है। और एक चीज और बता दें, शाम को चार बजे जो बच्चे अभी क्लास में नहीं आ रहे हैं, है ना, तो शाम को चार बजे का जो आपका सेशन है वो ये प्रीवियस ईयर पेपर शुरू कर दिया मैंने, क्योंकि एग्जाम अभी आगे आपका शेड्यूल्ड है। पढ़ लो, समय के साथ में पढ़ोगे तो समय आपके साथ में चलेगा, समय के अगर अगेंस्ट जाने की कोशिश करोगे तो कहीं के नहीं रहोगे। ओके, चले तो मिलते हैं आपसे साढ़े ग्यारह बजे। टिल देन खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, keep learning, keep revising, bye bye and take care.